Hey self, कैसे हो आप सब? I hope सब बहुत अच्छे होंगे, सबकी पढ़ाई भी और सबकी लाइफ भी काफी मजेदार चल रही होगी। मैं हूं आपकी अपनी Khushboo ma'am, biology master teacher at Vedantu. तो बहुत सारे मेरे प्यारे प्यारे से बच्चे अपने पीसीबी के स्ट्रीम को चूज कर चुके होंगे और अपनी neet की प्रिपरेशन उन्होंने स्टार्ट कर दी होगी। तो आज मैं आपको ऐसे ही टॉप फाइव medical colleges बताने वाली हूँ जो आपके INDIA में अवेलेबल हैं और आफ्टर क्वालिफाइंग your neet आप उन सब कॉलेजेस में अपने काउंसलिंग के लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन उन काउंसलिंग में अप्लाई करने के लिए आपको अच्छे अच्छे मार्क्स और अच्छी अच्छी रैंक लानी पड़ेगी आपके neet के एग्जाम में। तो चलो let's discover the top five medical colleges to start your medical journey. And I am damn sure भाई, जो भी प्रिपेयर कर रहे हैं neet के लिए, अगर आप जेन्युइनली मन लगा करके पढ़ोगे ना तो आपको कोई नहीं रोक सकता neet क्वालिफाई करने के लिए। I am damn sure. चलो तो भाई देखते हैं। देखो आप अपने सीनियर्स को और जो भी बच्चा पहली बार मेरा session as a class ten student attend कर रहा है या क्लास नाइन स्टूडेंट्स, तो उन सबके लिए Vedantu लेकर के आया है NCERT के सॉल्यूशंस। तो भाई क्योंकि हमारा सबसे पहला स्टेप NCERT की बुक होती है जिसको हम पढ़ते हैं अपने एकेडमिक ईयर के स्टार्ट में, ठीक है। तो Vedantu आपके लिए लेकर के आया है इन सबके सॉल्यूशंस आपकी NCERT बुक के, वो चाहे इंग्लिश हो, एसएसटी हो, मैथ्स हो या फिर बायो, फिजिक्स या केमिस्ट्री क्यों ना हो, इन सबको आप चेकआउट कर सकते हो। बस आपको इस सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाना पड़ेगा जहां पे आपको कुछ इस तरीके का एक लिंक दिखेगा, सॉरी कुछ इस तरीके का एक लिंक दिखेगा। जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे तो आपको एक एक्सेल शीट ओपन होकर के आएगी। अगर आप लॉगिन ऑलरेडी कर चुके हो तो ये डायरेक्ट ओपन हो जाएगी, नहीं किया है आपने तो बस जब आप इस लिंक पे क्लिक करोगे ना तो वो आपसे आपका फोन नंबर मांगेगा, उस पर एक ओटीपी आएगा वो मांगेगा, और जैसे ही आप वो एंटर करोगे तो एक एक्सेल शीट ओपन होकर के आएगी जिसको आप फ्री ऑफ कॉस्ट एक्सेस कर सकते हो। उसमें सारे ही सब्जेक्ट के free of cost NCERT solutions available है। तो मेक श्योर जरूर करना कि आप उसको चेकआउट कर लो भाई, क्योंकि फ्री से अच्छी चीज तो और कुछ हो ही नहीं सकती है। जहां बुक्स पे ऐसा पैसा खर्चा करोगे, इससे बेटर वो पैसा अपने ऊपर खर्चा कर लेना और उसकी प्लेस पे ये NCERT solutions चेकआउट कर लेना जो बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है जी। चलो तो लेट्स बिगिन our session. तो भाई टॉप फाइव medical colleges में आपके ये पांच medical college आते हैं। All India Institute of Medical Sciences. तो भाई All India Institute of Medical Sciences AIIMS तो आपका हर जगह है, लेकिन कौन सा एम्स फेमस है आपका वो बताऊंगी। PGIMER JIPMER, ठीक है, जिपमर कहते हैं वैसे तो, post graduate institute of medical education and research, Christian medical college Vellore में है, national institute of mental health and neuro sciences, Sanjay Gandhi post graduate institute of medical sciences S G P G I M S, ये तो भाई मुझे पता है कहाँ पे है, and even I visited this college also. तो भाई आपका All India Institute of Medical Sciences all हमेशा की तरह दिल्ली का ही है, जो आपका कब हुआ था 1956 में, एंड फाउंडर उसके कौन थे, राजकुमारी अमृत कौर। ठीक है, ओनरशिप क्या है, गवर्नमेंट कॉलेज है, तो भाई ऑब्वियस सी बात है गवर्नमेंट कॉलेज है तो आपकी रैंकिंग काफी अच्छी होनी चाहिए, ए I R rank, तब आपको एम्स दिल्ली में एडमिशन मिल सकता है, which is recognised by your National Medical Commission NMC, associated hospital भी है। देखो कोई भी medical college होगा उसका हॉस्पिटल जरूर होगा, क्योंकि जब आप एमबीबीएस करना स्टार्ट करोगे तो फ्रॉम द सेकेंड ईयर आपको इंटर्नशिप के लिए या फिर अपनी मेडिकल प्रैक्टिस के लिए उन हॉस्पिटल्स में लगाया जाएगा, आपकी ड्यूटी लगाई जाएगी। और एंट्रेंस एग्जाम आप सबको पता है, neet का एग्जाम सबसे पहला होता है, लेकिन ये neet यूजी के लिए होता है। इवन एम्स बीएससी नर्सिंग, जो बच्चे नर्सिंग करना चाहते हैं उनके लिए भी है। और अगर आप वहां से मास्टर्स करना चाहते हो, एमएससी करना चाहते हो, तो उसके लिए भी वहां पे एंट्रेंस एग्जाम होता है जो आप क्वालिफाई कर सकते हो। और I N I C E T तो आपका वो एग्जाम है जो आप एमबीबीएस करने के बाद दोगे, तब आपको इन कॉलेजेस में एडमिशन मिल सकता है। मतलब ये, अ, doctorate degree, sorry, doctor MBBS complete करने के बाद जब आपको एमडीएमएस करना होगा, पीजी करना होगा, पोस्ट ग्रेजुएट करना होगा, तो आपको ये एग्जाम क्वालिफाई करना पड़ेगा neet सॉरी एम्स में एडमिशन लेने के लिए। तो भाई आपका सबसे अच्छा लोकेशन तो यही है, न्यू दिल्ली, काफ़ी अच्छा कॉलेज भी है आपके neet के क्वालिफाई करने के बाद, एमबीबीएस करने के बाद, क्योंकि आपको यहाँ पे मेडिकल एक्सपोजर बहुत अच्छा मिलने वाला है। अपना जहाँ पे खुद का हॉस्पिटल होता है ना, वहाँ पे आपको मेडिकल एक्सपोजर सच में बहुत अच्छा मिलेगा। तो मुझे लगता है कि बहुत सारे बच्चों का ये सपना जरूर होगा नी एम्स दिल्ली में एडमिशन लेने का। दूसरे आपके कॉलेज की बात करूं तो आपका ये कॉलेज जो है कहाँ पे है, चंडीगढ़ में है आपका, फाउंडेड इन 1962। भाई इतने सारे फाउंडर हैं, ओनरशिप इसकी अगेन गवर्नमेंट ही है। भाई गवर्नमेंट है तो आप समझ सकते हो कि आपको यहाँ पे अच्छी रैंक लेकर के आनी पड़ेगी for getting admission in these government colleges. और अगेन एंट्रेंस एग्जाम neet रहेगा और I N I C T C E T रहेगा। और अगेन देख रहे हो टर्शरी केयर हॉस्पिटल जो जम्मू एंड कश्मीर में, हिमाचल प्रदेश में, उत्तराखंड, हरियाणा, पंजाब, ये सारे ही आपके इस हॉस्पिटल से एफिलिएटेड हैं। तो इतने सारे एसोसिएटेड हॉस्पिटल्स में आपकी ड्यूटी लग सकती है। वैसे लगेगी तो उन हॉस्पिटल्स में जो आपके कॉलेज के पास में होंगे, क्यों? क्योंकि ये मैंडेटरी रहता है आपके एमबीबीएस की पूरी जर्नी में कि आपकी duty for the medical exposure. भाई medical exposure तो आपको लेना ही पड़ेगा, उसके लिए आपको हॉस्पिटल्स में ड्यूटी करनी पड़ेगी। तो आपके सेकंड नंबर पे भाई ये प्रेस्टीजियस सा कॉलेज आता है, जिसमें आप अगर खूब सारा मेहनत और हार्डवर्क और स्मार्ट वर्क करोगे तो भाई जरूर मिल सकता है आपका कॉलेज। थर्ड नंबर पे आपका क्रिश्चियन medical college वेल्लोर का ही था। अगेन आपका एंट्रेंस एग्जाम आपको पता ही है, NEET, NEET PG, NEET SS, ये भी आपका फाउंडेड इन 1990, लोकेशन वेल्लोर है, आपके एनएमसी से और एमसीआई से रजिस्टर्ड है। ये कॉलेज भी काफी अच्छा कॉलेज है, prestigious colleges, one of the prestigious colleges में से कंसिडर किया जाता है, खूबसूरत से दिख भी रहा है।
तो मेक श्योर जरूर करना कि आप neet इतनी अच्छे से प्रिपेयर कर रहे हो ना कि आपके वेरी फर्स्ट अटेम्प्ट में ही ये क्वालिफाई हो जाए, और ऐसे ही कुछ प्रेस्टीजियस कॉलेजेस से आप अपना एमबीबीएस कर रहे हो। नहीं भी मिलेगा फिर भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि और भी बहुत सारे अच्छे अच्छे INDIA में कॉलेजेस हैं। बस गवर्नमेंट कॉलेजेस में थोड़ा सा फीस कम रहती है, बट ये आपका ओनरशिप प्राइवेट कॉलेज है। इससे पहले तो मैंने आपको जो बताया वो गवर्नमेंट है, तो गवर्नमेंट की फीस थोड़ी सी नॉमिनल रहती है, प्राइवेट की फीस थोड़ी सी बढ़ी हुई रहती है। तो नॉमिनल फीस रखने के लिए आपको neet बहुत अच्छे से क्वालिफाई करना पड़ेगा। और फोर्थ नंबर की बात करें तो ये आपका national institute of mental health and neuro sciences colleges. Neuro sciences is one of the toughest branch consider की जाती है। रेडियोलॉजी एंड न्यूरो साइंसेस काफी टफेस्ट ब्रांच कंसिडर की जाती है आफ्टर your MBBS. और ये तो भाई बैंगलोर लोकेशन में है, Bangalore approved by your UGC, UGC ने अप्रूव्ड ऑलरेडी किया हुआ है। इसका ओनरशिप भी इंस्टीट्यूट ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस है, ये भी प्राइवेट कॉलेज ही है। तो क्रिश्चियन और ये वाला, ये दोनों प्राइवेट कॉलेज हैं, जो सबसे पहला बताया और दूसरा बताया वो आपका गवर्नमेंट है। तो मैं तो आपको सजेशन यही दूंगी कि गवर्नमेंट के लिए जरूर ट्राई करना, because फीस काफी नॉमिनल रहती है उसकी। बाकी एज सच कोई अच्छा, अ, मतलब कोई खराब कॉलेज नहीं होता है, सारे ही कॉलेजेस अच्छे हैं। इट डिपेंड्स ऑन यू कि आप पढ़े कितना अच्छे से रहे हो, क्योंकि भाई colleges is just a journey to support your dream. Dream आपका सपोर्ट करने के लिए कॉलेजेस में आपको वो नॉलेज प्रोवाइड की जाती है, वो स्ट्रक्चर प्रोवाइड किया जाता है जो आपको काबिल बनाता है। पढ़ना तो भाई आपको ही पड़ेगा, कॉलेज तो आपको बैठा करके नहीं पढ़ा देगा कि पढ़ भाई बैठ करके, पढ़ना तो खुद से ही पड़ेगा। तो सारे ही कॉलेज अपने में काफ़ी अच्छे रहते हैं। मैंने आपको टॉप फाइव कॉलेजेस बताए जिनका सच में काफ़ी अच्छा नाम है। और लास्ट में आपको बताई है S G P G I M S, भाई ये तो लखनऊ जी हैं, हमारे नवाबों के शहर से हैं, और ये भी आपका ओनरशिप टाइप प्राइवेट ही है, गवर्नमेंट नहीं है। लोकेशन रहती है इसकी यूपी, काफ़ी अच्छा कॉलेज है। इवन टर्शरी मेडिकल केयर भी अवेलेबल है जहाँ पे आप ड्यूटी कर सकते हो। बहुत सारे पीएचडी स्कॉलर्स भी अपनी यहाँ से पीएचडी डॉक्टरेट कंप्लीट करते हैं। NEET students, PG students, UG students, काफ़ी सारे स्टूडेंट्स इस कॉलेज को प्रेफर करते हैं। सच में काफ़ी अच्छा कॉलेज है। इवन मैंने देखा भी है, मेरे खुद के फ्रेंड्स वहाँ पे हैं भी जो वहाँ पे रिसर्च वर्क कर रहे हैं अपने पीएचडी के लिए। तो ये सारे ही आपके टॉप फाइव medical colleges थे जिसका आप ड्रीम कर सकते हो। आप इनका रैंकिंग एक बार ज़रूर चेकआउट करना कि कितनी कितनी रैंकिंग पे आपको ये कॉलेजेस मिल सकते हैं, और एक बार काउंसलिंग में इनमें ज़रूर बैठना। सच में प्रेस्टीजियस कॉलेजेस हैं, आपको हेल्प मिलेगी अपने एमबीबीएस को अच्छे एक medical college से कंप्लीट करने की। तो ये सारों को अपने लिस्ट में ज़रूर रखना, क्योंकि आफ्टर क्वालिफाइंग neet आपकी काउंसलिंग तो होगी होगी, जिसमें आप ऐसे ही कुछ अपनी रैंकिंग के अकॉर्डिंग कॉलेजेस चूज करोगे।
तो भाई अब ऐसी ही अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक जो है आपके सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। और अगर आपको मुझे पर्सनली फॉलो करना है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, खुशबू अंडरस्कोर भाटिया मेरा इंस्टाग्राम का अकाउंट है जी। एंड लास्ट में जाते जाते क्या कर देना है, सेशन को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना है ताकि उनका भी भाई हमारे चैनल के साथ भला हो जाए। तो अब हम फिर मिलेंगे चलते चलते ऐसे ही नेक्स्ट अमेजिंग सेशन में। तो बाय एंड टेक केयर।